जय श्री कृष्णा, राधे राधे।
मंगलवार के दिन लौंग का प्रयोग जीवन की मुश्किलों से बाहर आपको निकाल सकता है। कभी-कभी जीवन हमसे अग्नि परीक्षाएं लेता है, इत-, ऐसे मोड़ पे लाके छोड़ देता है, इतने कष्ट देता है कि हम टूट जाते हैं। लेकिन क्या टूट जाना सही है या उनसे बाहर निकलने के लिए एक छोटा सा प्रयोग ही काफ़ी होगा। आपके जीवन जीने के जो राह हैं उसको बेहतर बनाएगा और जीवन की जो समस्याएं हैं उसको समाप्त कर देगा। आज हम आपको एक लौंग का प्रयोग बताएंगे जो आप मंगलवार के दिन करें। वैसे तो किसी के भी दिन किया जा सकता है, चाहे वो शनिवार हो मंगलवार हो, लेकिन मंगलवार के दिन चूंकि हनुमान जी का दिन है तो विशेष प्रयोग आपके जीवन में जो सफलता के द्वार हैं वो आपके लिए खोल देता है, आपकी परेशानियों को कम करता है। तो आज हम आपसे लौंग के प्रयोग की बात करेंगे। जीवन में कभी-कभी क्या होता है, ग्रहों की चाल भी कुछ ऐसी चलती है कि आप परेशानियों में घिर जाते हैं। कई बार तो शनिदेव भी नाराज हो जाते हैं, कई बार राहु केतु की समस्या इतनी परेशान करती है कि आप तबाह हो जाते हैं और कभी आपके पड़ोसी ही दुश्मनी निकाल लेते हैं। तो आज हम आपके साथ एक सिंपल सा प्रयोग बताएंगे। देखिए, सनातन धर्म में लौंग को बहुत पवित्र माना जाता है, पूजा पाठ में भी यूज होता है लौंग का, और लौंग का प्रयोग अगर आप खाने में करें तो स्वाद भी बढ़ेगा और स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा। वैसे लौंग का प्रयोग पूजा के साथ तांत्रिक क्रियाओं में भी होता है। अगर आपको अपनी किस्मत को बदलने की चाहत है, सपनों को पूरा करने की चाहत है, तो लौंग का एक छोटा सा प्रयोग आपके हर सपनों को पूरा करेगा। तो चलिए सबसे पहले तो एक बात जान लें, अगर आपको लगता है कि राहु केतु के कारण जीवन में ज़्यादा परेशानी है, राहु केतु आपके जीवन में भूचाल सा लाकर रख चुका है, तब एक सिंपल सा प्रयोग करें। क्या करेंगे, किस भी मंगलवार के दिन आप ये प्रयोग कीजिएगा और इसके प्रयोग के आपको फल हाथों हाथ मिलेंगे। कई बार होता क्या है ना, अपने भी शत्रुता निकालते हैं, कई बार पड़ोसी होते हैं, व्यवसाय स्थल पर शत्रु बढ़ गए हैं, आप जॉब करते हैं वहाँ शत्रु हैं, आप चाहते हैं कि शत्रु आपसे शत्रुता ना रखें, आपके विरोध में कुछ भी ना करें, तो ऐसा क्या करें कि उनके बुद्धि को ही आप बांध दें, उनके दिमाग को ही आप पलट दें। बहुत सिंपल प्रयोग है, किसी भी शनिवार की रात ये प्रयोग कीजिएगा। क्या करना है, बहुत सिंपल है। जब भी प्रयोग करें अपने बालकनी में, छत पे, ऐसे जगह में करें कि जहां पर खुला खुला सा हो और कोई आपको रोके टोके नहीं। शांत मुद्रा में आपको सात लौंग, बिल्कुल साबुत लौंग लेना है और इसको लेकर आप खुले स्थान पे चले जाइए।
अब बाएं हाथ में लौंग को रखें। अब आपका शत्रु कोई भी हो सकता है, मान लेते हैं आपके बहुत सारे शत्रु हैं, तो ये प्रयोग पहले जो सबसे बड़ा शत्रु है उसका नाम लेके करें। मुख्य होता है ना मुखिया, तो उसका नाम लेकर करना है। तो आप शत्रु का नाम अब मान लेते हैं रोहन है, तो हाथ में सात लौंग लेना है बाएं हाथ में, बोलिए रोहन, फूक मारिए उस लौंग में, फिर बोलिए रोहन, फिर फूक मारिए, इक्कीस बार कीजिए, ट्वेंटी वन बार। अब इस लौंग को आप जब इक्कीस बार कर लें और किसी भी चीज़ के सहारे आप आग जला लें। आप जो गाय के उप, गोबर के उपले होते हैं उसके सहारे जला सकते हैं, आप कोई कूट वगैरह जला सकते हैं। देखिए खुला स्थान पे आपको जलाना है, आप कपूर के सहारे भी जला सकते हैं, जो मर्जी उसके सहारे जलाइए, कोई दिक्कत नहीं है। अब मान लेते हैं आपके घर में वो भी साधन नहीं है, तो गैस चूल्हा के सहारे भी आप कहीं पर साइड में जला सकते हैं, किसी कागज़ वगैरह में रख के, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसको आप जला दें और ये प्रक्रिया करने के समय कहीं रोके टोके नहीं, इस बात का ध्यान रखिए। और सुबह में, अगले दिन सुबह जब वो ठंडा हो जाए, शांत हो जाए, कहीं घर से बाहर निकलकर मिट्टी में दबा दीजिए। ये प्रयोग लगातार तीन मंगलवार को करें, आपको हाथों हाथ इसके रिजल्ट पॉजिटिव मिलेंगे। अगर आपको किसी कार्य में बार-बार असफलता मिल रही हो, आपका काम पूरा नहीं हो पा रहा हो, नौकरी रोजगार में तरक्की ना हो, या फिर किसी विशेष कार्य से आप घर से निकलते हैं लेकिन वो कार्य पूरे नहीं होते, छोटा सा प्रयोग करें। किसी भी मंगलवार के दिन आप एक नींबू, पीले रंग का नींबू लें, चार लौंग लेकर हनुमान जी के मंदिर जाएं, वहां पर बैठ जाएं लेकर हनुमान चालीसा पढ़ें और पढ़ने के दौरान ही चार लौंग को नींबू में चार दिशाओं का द्योतक मान के चारों तरफ लगा दें। अब हनुमान जी के चरणों में रखें, उन्हें प्रणाम करें और अपने पॉकेट में लेकर वहां से निकल जाएं। जो भी कार्य करने के लिए आप जाएंगे उस कार्य में आपको सफलता मिलेगा। और बाद में इस नींबू को लाकर हनुमान जी के मंदिर में जब आपको काम में सफलता मिल जाए तो लाकर रख दीजिएगा, या फिर चाहें तो कहीं मिट्टी में दबा दें या बहते पानी में डाल दें। तो ये नींबू का प्रयोग आपके तमाम तरह की परेशानियों को, बाधाओं को हर लेगा, क्योंकि ये बहुत ही सिंपल लेकिन अचूक प्रयोग है। रिजल्ट हाथों हाथ आपको मिलेंगे। लेकिन एक बात जान ले, कभी-कभी क्या होता है, घर में लोग अचानक से बीमार हो जाते हैं, घर में झगड़े लड़ाई होने लगते हैं, बरकत खो जाता है, दवाइयों पर खर्चे हो रहे हैं, बहुत तरह की परेशानियाँ। तब एक सिंपल सा काम कीजिएगा, रात में सोने के पहले अपने हाथ में दाहिना या बायां मायने नहीं रखता, दो लौंग ले लें और सर से वार कर सभी सदस्यों के सर से तीन बार उल्टा वार कर घर के मुख्य दरवाजे से बाहर निकलकर उत्तर दिशा में फेंक दें तो राहत मिलेगी। जाएंगे। तो शत्रुओं से मुक्ति पाने के लिए ये प्रयोग बहुत कारगर है। इसको आप किसी भी शनिवार की रात कर सकते हैं। अब आपके घर में नियमित रूप से दिया बाती भी होता होगा, पूजा पाठ भी होता होगा, लेकिन एक नियम बना लें, हर शनिवार के दिन एक छोटा सा प्रयोग करें, जीवन के कष्ट मिट जाएंगे। क्या करेंगे?
देखिए, सबसे पहली बात तो हर शनिवार के दिन वैसे तो लोग पीपल के नीचे दिया जलाते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग नहीं जा पाते, काम की अधिकता है या फिर वृक्ष ही आपके घर से बहुत दूर है, कोई दिक्कत नहीं है। हनुमान जी का अगर मंदिर है आसपास तो वहीं पर जाइए, सरसों के तेल का दिया लेकर और उसमें दो लौंग डालकर जलाएं, उनकी आरती करें और उन्हें प्रणाम करें। हर कष्ट से, हर बाधाओं से, चाहे वो व्यापार की बाधा है, आपके रोजगार की बाधा है, आपके करियर की बाधा है, घर की समस्याएं हैं, उनसे मुक्ति मिलेगी। लेकिन जब आप घर में शाम के समय दिया बाती करें तो इस दीपक में, चाहे वो दिया घी का हो या सरसों के तेल का हो, कोई दिक्कत नहीं है, उस दीपक में दो लौंग डालकर ही पूरे घर में दिखाइए। अगर आप कपूर से भी दिखाते हैं तो भी उसमें दो लौंग डालकर जला लें, पूरे घर में दिखाएं। अगर किसी विशेष प्रयोजन के लिए आपको आरती करनी है या आपके जीवन में ज़्यादा कष्ट बढ़ गए हों, तब जब आप लौंग और कपूर जलाएंगे तो उसमें दो
एक चुटकी सरसों के दाने डाल सकते हैं। सरसों के दाने इसलिए क्योंकि देखिए, सरसों के दाने जब आप डालते हैं तो आपके आसपास जो नकारात्मक ऊर्जाएं हैं, जो निगेटिविटी है, वो समाप्त हो जाता है। वैसे तो सरसों के दाने आप यूं भी जब शाम में दिया बाती करते हैं, खासकर सोमवार, मंगलवार, शनिवार के दिन, तो आप उसमें एक चुटकी या दो चार दाने डालकर फिर आप करें, पूरे घर में दिखाएं। ऐसा करने से भी आपके जीवन की मुश्किलें कम होगी। सिंपल चीज़ है, लेकिन हाँ, लौंग का प्रयोग मंगलवार के दिन करने से आपके जीवन की मुश्किलें जरूर कम हो जाती है। आप चाहें तो दो लौंग लाल कपड़े में रखकर माँ लक्ष्मी के सामने रख दें, किसी भी एक मंगलवार कर लीजिएगा और फिर इसको आप वहीं पे रहने दें और शुक्रवार के दिन उठाकर बांध कर अपने धन स्थान पर रख दें, बरकत होती है। तो हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें।